मत्यप्रदेश सरकार राम वन गमन पत के निर्मान के लिए एक ट्रस्ट बनाएगी जिसमें साधू संतों के साथ ही अब जन प्रतिनीधियों को भी शामिल किया जाएगा खास बात यह है कि इस पत के निर्मान के लिए सरकारी पैसे के साथ ही अब भक्तों से दान भी लिया जाएगा इस पत के निर्मान के लिए सरवे और निर्मान कारिक की जिम्मिदारी सडक निर्मान विभाग को सौपी गई है देखे एक खास रिपोर्ट सीम कमलनाथ ने राम वन गमन पथ निर्माट के सिलसले में भोपाल में बैठक ली। बैठक में तै किया गया कि पहले चरण में 30 किलोमीटर अमरकंटक और 30 किलोमीटर चित्रकूट क्षेतर से पथ बनाया जाएगा। पथ कम से कम 8 फीट चौड़ा रहेगा। सीम कमलनाथ ने इसके लिए भक्तों से भी दान लिया जाएगा। विभाग के डिरेक्शन में काम करेगा। सीम ने कहा सर्वे के दोरान सरकारी वन और निजी भूमी के अधिग्रहन समेत बाकी आपचारिकताएं बिना देर किये पूरी की जाए। बैठक में ये भी तै किया गया कि चित्रकूट स्थित मंदिरों को मध्यप्रदेश विनिर स्रियदल श्रिलंका सरकार से बात चीत कर सीता मंदिर के निर्मान को फाइनल रूप देगा। साथ ही सरकार ने साची में अंतराश्य इस्तर के बहुत दर्शन केंद्र विक्सित करने की समीक्षा करने का भी फैसला लिया है। उसके सच्ची होंगे और बाकी और कैसे कैसे मेंबर्स होंगे कुछ धार्मिक लोगों को कुछ सामाजिक लोगों को भी उसमें रखा जाएगा। शेहर भी इसमें आ रहा हैं पांच हैं उनका भी पूरा होगा जितने मंदिर आएंगे उन सब को भी उसमें समाय उजित किया जाएगा। और सीता माता का मंदिर बनेगा जिसके लिए पांच करोड रुपे चिनित हुए एक हाई पावर डेडिकेशन अधिकालियों का। श्री रंका, जापान जितने भी बहुत कंटी वहाँ जाएंगे और बहुत साची के अंदर बहुत मुजियम, बहुत टीचिंग्स एक पूरी उसकी उत्याजियों बनेगा। तीस दिन के अंदर सर्वे भी होना है इसका। कुल मिलाकर राम वन गमन पत निर्मान को लेकर कमलनाथ ने काम करना शिरू कर दिया है। बहराल अब देखना दिल्चस्प होगा कि आखिर कब तक ये राम वन गमन पत बन पाता है। यूरो रिपोर्ट, MP News, भोपाल